हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। देखिए, आप सभी इंतजार कर रहे होंगे incometax स्लैब के बारे में। देखिए, जब बजट का दिन होता है तो सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ होती है वो होती है, अगर कोई सैलरीड पर्सन है तो उसके लिए कि भैया incometax की जो स्लैब्स हैं उसमें क्या बदलाव किया गया है, हमें कितना इससे बेनिफिट मिलने वाला है, ये बजट हमारे लिए कैसा है। तो ये सारे सवालों के जवाब मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। देखिए, ये है, अगर टाइटल देखेंगे आप, थंबनेल देखेंगे, खुशखबरी खुशखबरी, अब 7 लाख तक नहीं देना होगा कोई भी incometax. तो देखिए, सबसे पहली बात तो यही है कि अगर आपकी income अब सालाना 7 लाख रुपए है तो देखिए आपको कोई भी टैक्स incometax के रूप में नहीं देना पड़ेगा। फिर आप कहेंगे कि ये स्लैब्स दिखा रखी हैं, ये स्लैब्स क्या हैं? और एक टाइटल यहाँ पर हमने रखा है कि सबके हाथों में लड्डू, ये आखिर मैंने क्यों बोला है, सारी बातें जानेंगे इस वीडियो में। आप इस वीडियो को स्किप नहीं करिएगा और चलते हैं अपने आगे टॉपिक पे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। देखिए, जो newtaxregime है जो 2023-24 के लिए आएगी, देखिए उसमें क्या है, basic exemption limit under the new income tax regime has been hiked to 3 lakh, यानी 3 लाख तक अब आपको कोई भी टैक्स देने की ज़रूरत नहीं है। देखिए, आपके दिमाग में ये आएगा, अभी तो मैंने बोला कि 7 लाख तक टैक्स फ्री है, अब मैं 3 लाख क्यों बोल रहा हूँ? आप इत्मीनान रखिए, आपके इस सवाल का जवाब भी आपको मिल जाएगा। द incometaxrebate जो लिमिट होती है, देखिए जो अभी तक incometax की रिबेट की लिमिट थी, यानी इतने लाख तक आपको टैक्स फ्री हो जाता था, कुछ ना कुछ आप, अ, पेंशन के रूप में कह सकते हैं कि जो फंड होता है उसके रूप में, एटीसी के रूप में, लेकिन अब उस लिमिट को बढ़ा दिया गया है, यानी 7 लाख रुपए यहाँ पर कर दिया गया है। तो इससे बेनिफिट क्या मिलेगा वो भी हम आगे देखेंगे। तो देखिए, अगर आपकी income 0 से लेके 3 लाख के बीच में है तो देखिए आपको कोई भी टैक्स नहीं देना है। अगर 3 लाख से लेके 6 लाख के बीच में है तो आपको यहाँ पर 5% टैक्स देना है। ये जो 3 लाख से 6 लाख के बीच में, यानी 3 लाख का 5% आपको देना है, यानी 15,000 रुपये। 6 लाख से 9 लाख हैं तो आपको 10% देना है, वो भी इन जो 3 लाख हैं 6 लाख से 9 लाख के बीच में, तो 45,000 रुपये। अगर आपकी income सालाना 9 लाख से 12 लाख है तो आपको यहाँ पर 15 लाख कह सकते हैं, यहाँ पे 15% टैक्स के रूप में देना पड़ेगा। अब बात करते हैं कि ये सारी चीज़ें तो हमने जान ली कि यहाँ पर टैक्स नहीं देना है, लेकिन आप जो बोल रहे हैं कि ये जो 7 लाख तक फ्री है इसका क्या मतलब है, अब हम देखते हैं। If you have an income of up to 7 lakhs in effect you will not have to pay tax because, देखिए जो 87A है जो आपको छूट देता है कि कितनी income आपकी टैक्स फ्री हो सकती है मैक्सिमम, तो देखिए वो लिमिट 7 लाख कर दी गई है। यानी अगर आप देखिए, मान के चलिए कि आपकी सालाना income जो है 9 लाख रुपए है, तो अब मात्र आपको क्या करना पड़ेगा, your income tax savings will be rupees पंद्रह हज़ार छः सौ। तो आप अगर पिछले कंपेयर करें बजट्स के शासन से या जो पिछला फाइनेंशियल ईयर गया तो उसके हिसाब से आपको देखिए पंद्रह हज़ार छः सौ रुपये का फ़ायदा होगा। लेकिन अगर आपकी मान लीजिए कि पंद्रह लाख के अंडर में यानी पंद्रह लाख तक आपकी सालाना income है तो देखिए आपको उनतालीस हज़ार का यहाँ पर incometax में फ़ायदा होने वाला है। ये फ़ायदा कैसे होगा आप देख सकते हैं। देखिए जीरो से तीन लाख तक, या कह सकते हैं कि अभी शून्य है, लेकिन पहले क्या था, पहले ढाई लाख तक केवल ऐसा था, टैक्स फ्री था, तो टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ आपको यहाँ एक्स्ट्रा हो गए, ये आप देख सकते हैं। तीन लाख से लेके तीन से लेके छः लाख तक यहाँ पर अभी पंद्रह हज़ार रुपये लग रहे हैं मात्र, पहले ये बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये लगते थे, क्योंकि जीरो से ढाई लाख तक जो था आपका जीरो था, लेकिन ढाई लाख से पाँच लाख तक जो था आपका पाँच परसेंट था। तो उसी हिसाब से देखेंगे आप छः लाख से लेकर नौ लाख के अंडर में अगर आप पहले थे तो आपके यहाँ पर देख सकते हैं कि सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ लग रहा था, अभी कितना लग रहा है पैंतालीस हज़ार, यानी पंद्रह हज़ार रुपये आपके यहाँ बच जाते हैं। और अगर आपको देखिए पहले नौ से बारह लाख के बीच में थे आप, तो आपको एक लाख पंद्रह हज़ार रुपये टैक्स देना पड़ता था, जो अब कम होकर नब्बे हज़ार रह गया है। और अगर आप बारह लाख से पंद्रह लाख के बीच में थे तो आपको पहले एक लाख सतासी हज़ार रुपये देना पड़ता था, जो अब मात्र एक लाख पचास हज़ार रुपये रह गया है। तो देखिए आपको यहाँ पर बेनिफिट देखने को मिल रहा है। अब बात करते हैं जो हम सब देखते हैं कि ये जो हमारा हम फंड कटाते हैं उसका भी रिबेट मिलता था, तो वो भी अभी अवेलेबल है क्या? जी हाँ, वो सारी चीज़ें अभी अवेलेबल नहीं है। List of deductions not available. देखिए अगर आप लीव ट्रेवल अलाउंस लेते थे पहले तो अभी अवेलेबल नहीं है। H R A, professional tax या जो A T C, A T D, A T E के अंतर्गत जो भी एग्जम्पशंस होते थे, यानी उन एग्जम्पशंस का फ़ायदा आपको अब नहीं मिलेगा। वो क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि ऐसा करके आप क्या करते थे, ऐसा करके आप जो अपनी रिबेट की लिमिट थी उसको पाँच लाख तक पहुंचाने की कोशिश करते थे, लेकिन सरकार ने पहले ही अब ये सात लाख कर दी है और इसमें आपको कुछ भी दिखाने की ज़रूरत नहीं है। अब आप कहेंगे कि सात लाख तो आप बार-बार बोले जा रहे हैं, लेकिन फिर इसका पर्पज़ क्या है कि जीरो से लेकर तीन लाख तक केवल टैक्स फ्री है। देखिए अगर आपकी income सात लाख तक है तो देखिए आपको कोई भी टैक्स नहीं देना है, लेकिन अगर आपकी income सात लाख से ऊपर हो जाती है, मान लीजिए कि आठ लाख हो जाती है, तो देखिए जो पहले तीन लाख है वो तो इसमें टैक्स फ्री है। फिर तीन से लेकर छः लाख तक यानी आपको यहाँ पर पंद्रह हज़ार रुपये देने हैं, पाँच परसेंट, और फिर छः से लेकर आठ यानी दो का, तो मान लीजिए बीस हज़ार ये हो, तो इस कंडीशन में आपको टोटल मिला के यहाँ पर पंद्रह हज़ार और यहाँ पर बीस हज़ार रुपये, यानी टोटल मिला के आपको पैंतीस हज़ार रुपये टैक्स के रूप में देने पड़ेंगे अगर आपकी income सालाना आठ लाख रुपए है। लेकिन अगर आपकी income सात लाख से कम है तो देखिए इन टेबल्स का आपके लिए कोई कनेक्शन नहीं है, आपकी पूरी की पूरी सैलरी जो है यहाँ पर टैक्स फ्री है। मान लीजिए कि अगर ये आठ लाख आपके पहली रिजाइम में है तो क्या कंडीशन होती? आपको पता है कि पहली कंडीशन में क्या होता था। पहले हमारी जो कंडीशन होती थी वो हमारी यहाँ पर ढाई लाख तक तो टैक्स फ्री होती थी, ढाई से पाँच तक यहाँ पर आप देख रहे हैं पाँच परसेंट, तो ढाई से लेके पाँच तक पाँच परसेंट और पाँच से लेके दस तक यहाँ पर ये आपका बीस परसेंट था। यानी जो आप कह सकते हैं कि मध्यम वर्गीय जो परिवार थे या मध्यम वर्गीय जो भी सैलरीड वर्ग था उनके लिए बहुत ज़्यादा यहाँ पर टैक्स की मार थी, जो देखिए बहुत ही कम होती नज़र आ रही है। अब एक सवाल अभी भी सबके मन में उठ रहा होगा कि भैया न्यू टैक्स रिजीम बेटर है या ओल्ड टैक्स रिजीम। तो देखिए अगर हम बात करें, सबसे सीधा सवाल है, अगर आपकी income सालाना जो है पंद्रह लाख से कम है, तो अगर आपकी पंद्रह लाख से कम है तो आपको यहाँ पर न्यू टैक्स रिजाइम चुनने का फ़ायदा मिलेगा। देखिए हाँ, एक चीज़ और रह गई यहाँ पर कि आपके पास ऑप्शन है कि आप न्यू टैक्स रिजाइम को भी चूज़ कर सकते हैं इस बार या ओल्ड को भी चूज़ कर सकते हैं। तो अगर आपकी यहाँ पर पंद्रह लाख से कम income है तो आप कह सकते हैं कि आपके लिए न्यू टैक्स रिजाइम लेने में फ़ायदा है। और अगर आपकी जो कह सकते हैं कि सालाना income पंद्रह लाख से ज़्यादा है तो आपके लिए ओल्ड रिजाइम बेटर रहेगा। और अगर आप कह सकते हैं कि कुछ भी प्रॉपर्टी पे इस टाइप से या आपने कुछ हाउस लोन ले रखा है उसमें रिबेट चाहते हैं तो आप यहाँ पर पुरानी जो टैक्स स्कीम है उसका बेनिफिट ले सकते हैं। तो देखिए यही वजह है कि यहाँ पर दोनों हाथों में लड्डू हैं, आपके हाथ में है, आपके पास ऑप्शन है आप कौन सी स्लैब चूज़ करना चाहते हैं। अगर आप पंद्रह लाख से कम के दायरे में हैं तो नई जो है टैक्स रिजीम वो चूज़ करना बेटर रहेगा, और अगर आप पंद्रह लाख से ज़्यादा कमाते हैं तो जो ओल्ड टैक्स रिजाइम है वो आपके लिए बेटर रहेगा। तो देखिए ये थी सारी जानकारी जो जुड़ी हुई थी यहाँ पर टैक्स स्लैब के बारे में या incometax के बारे में। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।